तो ये कवीता है कि लेकिन मेरा बागीचा आबाद है अखबारों के पन्नों को फिर मैंने आज पढ़कर यूँ अन्देखा कर दिया अखबारों के पन्नों को फिर मैंने आज पढ़कर यूँ अन्देखा कर दिया जले कुछ घर दंगों में फिर शायत कहीं लेकिन मेरा बागीचा आबाद है दिल्ली मुंबई गुजरात की सडकें दिल्ली is 84, गुजरात is 2002 and मुंबई is 93 दिल्ली मुंबई गुजरात की सडकें आज तक भूली नहीं इनसान की हैवानियत को दिल्ली मुंबई गुजरात की सडकें आज तक भूली नहीं इनसान की हैवानियत को पर हर गुजरते साल यह शुक्र मनाता हूँ मैं कि देखो मेरा बागीचा तो आबात है रोटी चावल पकवान हर दिन मेरे घर एद और दिवाली की तरह सचे पर किसान सिक्कों का किष्ट दे दे कर एक दिन असल जहर का पिए लेकिन मेरा बागीचा आबात है आज भी ये सुना है मैंने कि आबरू और कफन साथ पहन कर चलती है ये पर ये खेर मनाता हूँ मैं कि देखो मेरा बागीचा तो आबात है उस सैनिक की मा आज तक घर की राहे तकती है बेटा जो शहीद हुआ सरहत पर आजाए कहीं से ये आस रखती है उस सैनिक की मा आज तक घर की राहे तकती है बेटा जो हुआ शहीद सरहत पर आजाए कहीं से ये आस रखती है लेकिन मैं अपने घरोंदे में बैट अमन शांती का पाठ पढ़ाता हूँ और घमन में ये कहता हूँ की चार मरे सरहत पर तो क्या लेकिन मेरा बागीचा आबात है करीब जो बिना बीमा के बिमार हो सिसक कर मौत को तकता है गरीब जो बिना बीमा के बिमार हो सिसक कर मौत को तकता है और मैं अंग्रेजी अस्पताल जाकर खैर मनाता हूं कि देखो मेरा बागी चाह आबाद है आज भी इस देश की सडकों पर बेघर अमीरों से कुछले जाते हैं आज भी इस देश की सडकों पर बेघर अमीरों से कुछले जाते हैं लेकिन मैं अपने छटके नीटे खैर मनाता हूं कि देखो मेरा बागी चाह तो आबाद है और कुछ लोगों ने इन सबसे मूँ मोड़ साथ समंदर पार अपना आशियाना बना लिया माबाप को खत में सलाम लिख भेजा कि परदेश में ही सही लेकिन मेरा बागी चाह आबाद है एबागीचे वालों इनसानियत तो कब की मर गई तुम में चंद और सिक्के कमाने का जश्न मनाते हो पर याद रखो कि जनाजे में खड़े हो तुम सब लगी इस गुलसिता में चारो तरफ आग है अब बताए मगरूर तुम मुझे कैसे तेरा बागीचा आबाद है ना फिक्र कोई ना जुस्तुजू है ना खाब कोई ना आरजू है ये शक्स तो कब का मर चुका है तो बेफकफन फिर ये लाश क्यों है शुक्रिया अबस्तुजू